मुख्य मंत्री पुश्कर सिंग धामी की UCC बिल को लाने की घोषणा के बाद अब इस मुद्दे को लेकर सरगरी में तेज हो गई है और UCC जो है अगले विधानसभा सत्र में पेश किया जाएगा इसको लेकर हमाई साथ बात्चीत के लिए मौजूद हैं उत्राखंड के संस आच फरवरी से आठ फरवरी तक विधानसभा काम में सत्रा आउत किया है और आप जानते हैं कि हमारे एक सिटिंग मेल मिस्टर शर्वत अंसारी जी उनका इसी बीच में दिहार सान हुआ है बस पाके थे मैं अपनी सरकार के वर से उनको शर्दासुन परिक कर रहा हूं उनक इसको शर्दान ली देने का काम पूरा सधन करेगा तो पहले दिन तो तो जो प्रहंपरा रही है तो उसको हम लोग सिस्टर रहें सदन को और नेक्स देश से आठ की वीच में सारे काम करेंगे लेकिन उससे पहले हम लोग कारे मंतर समीती की बैठ़क के साथ बैठते हैं हम प्रवर्श शमीति की प्रेश्थ करेंगी उसिती में इसे स्थिती में हम उम्मीद करेंगे उसके देख अद फेल करेंगे और उसके बाद सदन प्रिश्थिती रहुगा। या अगले सत्र पर बुलाना पड़ेंगे क्योंकि यह सिर्फ पांसे आठ का विशह है बजट सत्र थोड़ा आप जानते हैं थोड़ा लंबा भी रहता है उसमें महामीम रज्यपाल जी का विभाशन भी होता है सारी चीजे होती है और उस पर अभी हम फैसला नहीं कर पाएं हो आने वाले टेम पर उस पर फैसला करेंगे ऌनी कि इसमें मात्र जो है हमारा जो मैंने पहले बहुता है कि सत्र बी कंटीनुश्य सत्र नहीं किसे लाना ही तो है तो ऐसे में मानके चलिए कि इस सत्र में यह दोनों विशे इसमें लग बग व्यापक चर्चा के बाद इसे फिर हमारी कोशिश होगे इसमें पारित करें और व्यापक चर्चा मिस्पित दो से अब राश्ट मुद्धा है और इसको लेकर राश्ट में जो दूसरी विपक्ष क कि पार्टियां हैं वो भी आरोब लगा रही है बाश्पा सरकार पर यू सी सी जो है वो कोड नहीं कोड है हरी शावत जी ने भी कहा कि अलग अलग राज्य है अब उत्राखंड आ रहा है फिर असाम लाएगी फिर गुजरात लेके आएगी इसमें ट्राइबल्स को भी अलग क कि अपना नजरी आ है और वो लोग राजनितिक चसमे से देखते हैं उनको और सिर्फ एक धरम की राजनिति करनी होती है भारतियनता पाटी एक मात्र ऐसी पाटी है जो व्यापक हित में काम करती है उनके लिए सभी धर्म समान है और इसका नाम भी समान नागरी का आचार सं समझी हम सभी को समान दृष्टी से देखते हैं और चाहे हिंदू हो मुस्लिम हो सिख और इसाई या कोई भी हो हम सब को चाहते हैं वह हमारे यह समान दृष्टी से उनके लिए कानून लागू हो इसलिए यह युशिसी लाने का हम लोगों का प्रयास है अब आप समझे करने के बाद फिर आप देखें लगातर हमने उनके कारिकाल को बढ़ाया भी है ताकि हम व्यापक और चर्चा कर सके ऐसा निया कि हमने का करी और तुरूंत आप रिपोर्ट पेस करिए जो तिन वार हमने उनके कारिकल भी वह जब लगा कि अभी भी आवशक्त आनों 15 दिन क चाहे किसी धर्म को प्रुसाहित करते हूं मैं शब्द हो लाँ किसी को भी प्रुसाहित करते हूं क्योंकि उस लोंकी तो सिरफ एक ही जाती वर्ग से उनका विशेस लगाव रहता है आप देखिए धारा 375 कल तक कहता कि खून की नदिया बैह जाएंगी आज लाग हुआ है मोदी जी का आप द्रड़ इच्छा सकती देखिए राम मंदिर जिसके लिए लोग कहते थे किसाब राम मंदिर राम जो है काल्पनिक थे और भगवान सिर्र राम का मंदिर ना बनाने के लिए पूरी बड़ी बड़ी फौज जो है वकिलों की और सुप्रिम कोर्ट में खड प्रतिष्टावी भगवान सिर्राम की आप देखिए जिस धर्म के को यह प्रोथसाइद करते हैं तीन तलाक उन बहनों के साथ जाती हुरी वह इनको नहीं दीख रहा था वह भी खतम करने का काम अधने मोदी जी ने किया उसी परकार का हम फिर कह रहे हैं कि हमारा भरतिंता पार्टी का इसी राष्टे पार्टी है और किसी धर्म की बात नहीं करती सभी को साथ लेके चलती है तब ही उन्होंने कहाई समान नागिर आचार सिंथा सभी को साथ लेके चलेंगे और उस पर हमने जहाँ इस कमेटी को बनाया फिर हम व्यापक चर्चा के लिए जो हमारा भावनाई व्यक्त करना एक वर्ग को उनको जबरदस्ती प्रोस्थाइच करना तो मुझे दर्शाता है यह जाते हैं कि यह ना तो पास हो और यह महौल खराब करें मैं सभी से अपील कर रहा हूं देखिए हम लोग सभी पार्टी के लोगों से मैं तो व्यक्तिक रूप से बतлом हैं यह ज quieresक्ति को बनाकर रखें सबीव का धरम को कह रहे हैं कि कि समान नागरी काचार संगिता की कानुन को भव्य तरीकिसे को गीतनी के लिगा, कानुन व्यवस्ता को को राण ही नहीं है आप जानी ने में दो तीन उधारण दी है आपको हमने 375 की बात थी रामंदिर की बात थी पिन तलाक की बात थी कहां कानून विस्तखरा हुई यह देश अब बहुत आगे बढ़ चुका है जब यह जाती धरम पे बाढ़ते थे आज उससे बहुत आगे यह देश बढ़ चु प्रकार की बात थों को आप कहना अब मैं समझता हूं ना जाए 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 बहुत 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 धन्यवाद तो यह देशात संसद्य कारे मंतरी प्रेम चंद अगरवाल जी उनका कहना है कि किसी को परेशान होने की धर्म जरूवत नहीं है यह धर्म विशेश का बिल नही जा रहा है पांच तारिक को जो है एक विधायक के निधन पर उनको श्रदांजली दी जाएगी और इसके साथ चे तारिक को यूशी सिबल टेबल पर रखा जाएगा दो लाग शाठ हजार से जादा सुजावाय थे 38 मीटिंग यूशी सी कमिटी ने करी थी पांच सदस्य य इसको सदन में रखेंगे देरादून से अंकित शर्मा आच तरह